Hello friends, welcome back to my channel beauty style with neha में आप सभी का फिर से स्वागत है। तो आज की जो वीडियो होने वाली है बहुत बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है, जो कि बिगिनर्स के लिए होने वाली है। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि beauty blender किस तरीके से यूज़ करना है। अगर बिल्कुल भी आप बिगिनर है, बिल्कुल भी मेकअप नहीं आता है, तो आ, मैं आपको बताऊंगी कि किस तरीके से आपको beauty blender use करना है। कुछ लोगों को बिल्कुल भी नहीं आता है, जानते भी नहीं है कुछ लोग, और जो जानते हैं वो तो बहुत ही अच्छी बात है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए हुए। तो प्लीज़ वीडियो में अगर पहली बार आए हैं तो चैनल पहली बार आए हैं तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे एक beauty blender लिया है जो कि पिंक कलर का beauty blender है। आपको कोई सा भी ब्यूटी, beauty blender ले सकते हैं। तो beauty blender use करने से पहले आपको इसे पानी में अच्छे से मतलब डीप कर देना है। तो मैंने यहाँ पे बाउल में एक पानी लिया हुआ है और उसमें मैं beauty blender को ऐसे डाल दूँगी और उसके beauty blender को डालने के बाद आपको थोड़ी देर के लिए आपको इसमें छोड़ देना है अच्छे से, ताकि सारा जो पानी है वो beauty blender में एब्जॉर्ब हो जाए और काफ़ी सॉफ्ट सा हमारा beauty blender काफ़ी सॉफ्ट हो जाए, ताकि अगर सॉफ्ट रहेगा तभी तो मेकअप अच्छे से होगा ना। तो हमने यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे इसे सॉफ्ट कर ली हूँ, काफ़ी देर तक मैंने इसे छोड़ा था। और उसके बाद आप देख सकते हैं मैं इसे जब आ, मतलब इसे दबाऊंगी, इसमें सारा पानी निचोड़ूंगी तो इसमें बहुत सारा पानी आपको इसमें निकलेगा। तो मैंने यहाँ पे देखिए छोड़ दिया हुआ है beauty blender को, तो आपको भी इस तरीके से छोड़ देना है। उसके बाद आपको पानी दो तीन मिनट बाद आपको पानी ऐसे अच्छे से निचोड़ लेना है, ताकि जितना ज़्यादा आपका beauty blender मतलब सॉफ्ट रहेगा उतना ही ज़्यादा अच्छे से आपका मेकअप होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना सारा पानी था इसमें एब्जॉर्ब और उसे मैंने सारा अलग कर दिया है। और देख सकते हैं मेरा beauty blender का साइज़ कितना बड़ा हो गया है और इससे मतलब मेकअप आप करेंगे तो काफ़ी अच्छा फ्लॉलेस लुक देगा और बहुत ही अच्छा दिखेगा। तो beauty blender use करने से पहले आपको इसमें जो पानी है एक्स्ट्रा उसे अच्छे से मतलब रिमूव कर लेना है, एब्जॉर्ब कर लेना है। किसी कपड़े से आप इसे अच्छे से मतलब इसमें का सारा पानी एब्जॉर्ब कर सकते हैं। तो beauty blender use करने से पहले मैं यहाँ पे एक foundation अप्लाई कर रही हूँ जो कि है swissbeauty का foundation. तो आप कोई सा भी foundation या bb cream कुछ भी लगा रहे हैं तो किसी से भी आप beauty blender का मतलब कोई भी क्रीम beauty blender से आप अप्लाई कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे foundation को beauty blender से इस तरीके से मैं आपको ब्लेंड करना है, जैसे मैं ब्लेंड कर रही हूँ उसी तरीके से करिएगा, अदरवाइज आप बहुत ज़्यादा आपको रफ़ नहीं करना है, नहीं तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं दिखेगा। तो मैं इसे देखिए हल्के हल्के हाथों से मैं इसे डैप डैप करके मतलब आपको इस तरीके से प्रेस करना है, बहुत रगड़ना नहीं है। और देख सकते हैं कितना मतलब ईजी, मतलब बहुत ईजी तरीके से ये अच्छे से मेरी स्किन में एकदम से एब्जॉर्ब हो गया है और काफ़ी अच्छे से मतलब उतना ज़्यादा मतलब अगर मैं इसे हाथ से लगाती हूँ तो उतना ज़्यादा फ्लॉलेस नहीं दिखता है, लेकिन beauty blender से लगाना मेकअप मुझे बहुत अच्छा लगता है। कोई भी चीज़ हो, foundation या कुछ भी हो, मैं beauty blender से ही मैं लगाती हूँ और मुझे ज़्यादा कंफर्टेबल लगता है। तो आप भी इसे यूज़ कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप मेकअप करना आपको पसंद है, अगर मेकअप करते हो तो प्लीज़ एक beauty blender में भी आप इन्वेस्ट कर सकते हो और काफ़ी अच्छा मेकअप लुक हाँ, मतलब आप क्रिएट कर सकते हो।
और मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। और आप पाउडर भी ब्यूटी ब्लेंडर से सेट कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, चाहे मेकअप हो, चाहे bbcream हो या पाउडर हो, कुछ भी आप लगा सकते हो। तो आप देख सकते हैं मुझे काफ़ी अच्छा लगा।